हेलो दोस्तों स्वागताब सबीक मेरे चैनल बंदन स्टूडियो पे और मैं हूं बारत आज की इस वीडियो में हम जो है फो टू एडिट करना से केंगे वैसे तो मैंने टिटोरियल बहुत सारे बनाए हुए हैं हे अडिक लेकं हर तस्वेयर को अपने साप से वीडिट किया जाता है आज इस के ऊपर हम काम करेंगे और किस तानवसे इस का इसरो है यह इंगें की ऐनरा को चैंज भी कर सकते हैं और जो इसके अंदर सब्जेक्ट है की कलर वगशर कईढ़से रांगे और किस तरह से पिक्चर्स बनाएंगे थमिल तो आपने देख लिया होगा तो चलिए शिरू करते हैं साबसे पहले इमेज में जाना है अजेस्टमेंट में और यहां पर सेलेक्टिव कलर पर तो यहां से आपने पहले वो कलर सेलेक्ट कर लेना जाए जो के इमेज के अंदर से आपने हटाना है या चेंज करना है या कुछ उसके अंदर तबदीली करनी है वो कलर सेलेक्ट होना चाहिए उसके बाद यह देखे आप आई ड्रॉप बन गया है जैसे के हमने कोई चीज पिक करनी होती है ये जैसे आगे हैं कोई color को pick करने के लिए तो हमने color pick कैसे करना है देखे जहां पे ज़्यादा dark color हो वहाँ से आपने pick करना है ये देखे यहां पे भी show कर रहा है अब यहां पे देखे ये है black यानि के एक तरफ अंदेरा और एक तरफ light ठीक है तो इसको फिलाल नाचेड़ ये येलो है ये देखिए क्या हो रहा है इनको थोड़ा सा पहले समझ लीजिए मरजिंडा है ये देखिए इससे क्या हो रहा है ये देखिए ठीक है इसी तरह से ये देखिए अब आपको अच्छे से समझ आया होगा कि color कैसे हमारे change हुए है यह देखिए यहां पर रखना है यह देखिए यह हमारा color जो है yellow हमने रखना है या बढ़ाना है इसलिए इसको हमने 100 plus कर दिया अब यह है light, dark or white तो picture के हिसाब से इसको adjust करना जैसे कि मुझे यहां तक battle लगा तो मैंने यहां पर simply रख दिया okay कर दिया उसके बाद एक बार फिर से आपने यही चीज़ दोखरानी है क्यूंके आपकी image में देखो थी यहां पर कोई और color अभी भी है तो आपने फिर से वही green select किया यहां पर तो color पिक किया इसको यहां पे रखा यह देखिए यहां पर धिया रखना image के अंदर कि वहां पर तो कुछ तबदिली नहीं हो रही यह देखिए ठीक है okay हो गया उसके बाद आप आपने क्या करना है आपने फिर से आना है filter और camera filter इसके अंदर आना है यहां आने के बाद यह देखो आपके पास यह light adjustment है अगर आप करना चाहें तो अगर detail नहीं वीडियो देखनी है तो मैं पहले बना चुका हूँ वह आप देख सकते है color में आते हैं और यहां से color थोड़े से बढ़ा देते हैं ठीक है यहां पर देखिए yellow ठीक है और यहां पर देखिए green यहां पर भी आपको नजर आ रहा है यह देखिए इससे क्या होगा कि वो थोड़ा कम हो जाएगा यह देखिए ठीक है यह देखिए और yellow अपने इसाब से रख सकते हैं और यहां से यह देखिए ठीक है यह देखिए यह है red को थोड़ा सा dark कीजे और यहां पर आपर red को थोड़ा सा और बढ़ा दीजे यह है skin tune दूण इसको भी हलका सा बढ़ा दीजे ठीक है और उसके बाद यहां पर आप भी फॉर एंड आफ्टर देखिए कितना कलर में फारक आगा उसके बाद ओके कर दीजिए तो उसके बाद आपने फिर से इमेज में आना है अजस्टमेंट और यहां पर फिर से वही सिलेक्टिव कलर और यहां से अब आपने लेना है बलैक और इसको कर देना है फाइफ पे ठीक है उसके बाद आपने फिर से आना है नैच्रल सेलेक्ट करना है और इसको भी कर देना है और उसके बाद ओके कर देना है तो अभी आप देख सकते हो कि आपकी इमेज किस तरह से अडिट हो चुकी है जोम करके भी देख सकते हैं यह देखिये कलर वगएरा सब कुछ ओके हैं और एकदम से अच्छी इमेज एडिट हो गई है अगर फिनिशिंग वगएरा करनी है तो उसके लिए भी आपके पास अगर प्लग इन है और वो यूज़ कर सकते हैं इस इमेज में जूरत नहीं है यह और रेडी जो है फिनिशिंग की हुई है मैंने जस इसके उपर एडिट करना आपको बताएं कि कैसे आप एडिट करके उसको एक अच्छा लुक दे सकते हो तो वीडियो अच्छी लग लिए तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ नहीं चीज़ के साथ तक यू